सर जी, अरे ओ सर जी, मतलब कितनी बेइज्जती कराओगे सर जी। झूठ तो आप और आपकी पनौतियां ऐसे बोलती हैं जैसे सामने वाले के माथे पर तो बेवकूफ लिखा हो। वैसे लेजेंड्स तो समझ ही गए होंगे कि बेवकूफ बोलना मेरी मजबूरी है। असल में किस शब्द से यहां भरपाई होनी थी वो आपको पता होगा। अरविंद केजरीवाल जी, अब और कितना झूठ बोलोगे आप? आपकी झूठ की परत अब दिन ब दिन सबके सामने खुलती जा रही है। आपके दिल्ली स्कूल मॉडल का तो हजारों बार पर्दाफाश हो चुका है, लेकिन आप फिर भी हमारे माथे पर बेवकूफ लिखा ही मान रहे हो। अरे सर जी, ऐसा नहीं है। पढ़े लिखे लोगों की तो बात छोड़ दो, एक गांव का अंगूठा टेक इंसान भी कई मामलों में आपसे ज्यादा समझदार है। अच्छा, नया मामला समझ लेते हैं। सर जी की टीम की एक महिला है आतिशी। नाम से तो महिला कम और विस्फोटक वस्तु ज्यादा लगती है और है भी। इन्होंने ट्वीट कर लिखा था कि it was wonderful to host officials from Kerala at one of our school. They were keen to understand and implement our education model in their state. This is Arvind Kejriwal government's idea of nation building, development through collaboration. मतलब इनका कहना है कि केरला की तरफ से आए ऑफिशियल्स की हमारे एक स्कूल में मेहमान नवाजी करके अच्छा लगा। वे वहां के राज्य में हमारे शिक्षा मॉडल को समझने और लागू करने के इच्छुक थे। यह है अरविंद केजरीवाल का राष्ट्र निर्माण, मिलके सहयोग से कोलैबोरेट करेंगे। विस्फोटक मैडम मतलब आतिशी जी, लगता है एक अलग ही दुनिया में वो रहती हैं। रात को देखे हुए सपने को दिन में ट्वीट कर देती हैं। अब इसका दूसरा पक्ष जान लेते हैं, जब केरला के मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन आतिशी के इस झूठे ट्वीट का जवाब देते हैं। उन्होंने ट्वीट किया, Kerala's department of education has not sent anyone to learn about the Delhi model. At the same time, all assistance was provided to officials who had visited from Delhi to study the Kerala model last month. We would like to know which officials were welcomed by the AAP MLA. यानी केरल के शिक्षा विभाग ने दिल्ली मॉडल के बारे में जानने के लिए किसी को नहीं भेजा है। साथ ही पिछले महीने केरल मॉडल का अध्ययन करने के लिए दिल्ली से आए अधिकारियों को भी हर संभव सहायता प्रदान की गई। हम जानना चाहेंगे कि Aam aadmi party के विधायक ने किन अधिकारियों का स्वागत किया। आप सोचिए Aam aadmi party के नेता किस लेवल का झूठ बोलते हैं, और उस झूठ का पर्दाफाश खुद केरला के एजुकेशन मिनिस्टर ने कर दिया। मतलब समझ नहीं आता कि ये Aam aadmi party के लोग पहले तो इतने कॉन्फिडेंस के साथ झूठ बोल कैसे लेते हैं, और दूसरा कि इतना सस्ता और कमजोर झूठ कैसे बोल लेते हैं जो सेकंडों में पकड़ा जा सके। अरे भाई, केरला जो शिक्षा के मामले में इंडिया में नंबर वन माना जाता है, जहां लिटरेसी रेट करीब पिचानवे परसेंट है, वहां की गवर्नमेंट को दो कौड़ी के दिल्ली मॉडल से सीखने की क्या जरूरत है? और सीखते भी तब ना जब दिल्ली मॉडल जैसी कोई चीज होती। चार स्कूलों को कलर कर देने से और उनमें पंखे लगवा देने को दिल्ली मॉडल नहीं कहते। ये कोई पहली बार नहीं है कि इनका झूठ रंगे हाथों पकड़ा गया हो, क्योंकि अब जब शिक्षा मंत्री ने ही इनके झूठ की पोल खोल दी है तो शक की कोई गुंजाइश ही नहीं रहती। फ्री की बिजली पानी देकर जिस प्रकार से दिल्ली की जनता का बेवकूफ बनाया, सोचा इसी तरह से पूरे देश को बेवकूफ बनाएंगे। पंजाब में कैसे इलेक्शन जीते हैं ये किसी से छुपा नहीं है। दो हज़ार चौदह में भी इलेक्शन में बनारस में आकर इस मफलर वाले ने क्या कहा था, याद है आपको?
मैं आपकी सेवा करने आया हूं जी, आपके बेटे जैसा हूं। वो दिन है और आज का दिन है, कभी मुड़ के नहीं देखा इस मफलर मैन ने उस बनारस को। उत्तराखंड में इलेक्शन में क्या बयान देकर आए थे? यहां बिजली पानी फ्री करेंगे, आप मेरे भाई हो, ये शहीदों का राज्य है, सबसे ज्यादा लोग यहीं से आर्मी में भर्ती होते हैं। हालांकि सबसे ज्यादा लोग आर्मी में यहीं से हैं। ये लाइन वो हर राज्य में जाकर बोलते हैं इलेक्शन के समय में। और इस लाइन को बोलने से पहले एक किसी आदमी के कंधे पर बंदूक जरूर रख देते हैं कि यहां आने से पहले फलाने ने बताया कि यहां सबसे ज्यादा लोग आर्मी में भर्ती होते हैं। अब उस इलेक्शन के बाद बताओ कितनी बार केजरीवाल साहब उत्तराखंड हो आए। पंजाब में इनका आना जाना इसलिए लगा रहता है कि वहां की पुलिस की सहायता से ही अपनी पर्सनल दुश्मनी निकालने का काम करते हैं। अरे भाई वो सरकारी लोग हैं, उन्हें अपने तरीके से काम करने दो। कभी तजिंदर पाल सिंह बग्गा को पकड़वाने पंजाब पुलिस को भेज देते हो, कभी कुमार विश्वास के घर भेज देते हो। मतलब क्या है भाई ये, तुम सीएम हो या क्या हो? कुछ अपने पद की गरिमा तो रखो भाई। या जैसे स्वरा भास्कर पर अमीरियत वाला रोल सूट नहीं करता, उसी प्रकार से आप पर भी सीएम की पदवी सूट नहीं करती, ऐसा ही तो नहीं है। खैर, इस नए खुलासे के साथ ही केजरीवाल जी की ताबूत में एक और कील ठोकी जा चुकी है और अब जल्द ही ताबूत में जगह भी नहीं बचेगी और उसके बाद वो केवल दफनाए जाते हैं, यानी Aam aadmi party खत्म। जिस प्रकार से प्राइवेट सेक्टर में जब आप एम्प्लॉय के रूप में ज्वाइनिंग करते हो तो शुरू के तीन महीने आपको ट्रेनिंग दी जाती है कि भाई इस ट्रेनिंग में आप सफल हुए तो आपकी नौकरी पक्की। इस ट्रेनिंग पीरियड को हनीमून पीरियड भी कहते हैं, क्योंकि यहां काम नहीं करना, केवल सीखना है। वही हनीमून पीरियड आपका भी चल रहा था और इस पीरियड में आपकी परफॉर्मेंस नील बटे सन्नाटा रही। पता है ना नील बटे सन्नाटा किसको कहते हैं? पता ही होगा भाई, इस नाम की फिल्म की आपने खूब तारीफ भी तो की थी। तो आतिशी जी के इस झूठ के बाद अब Aam aadmi party अपने नए झूठ का बेस बना रही होगी और हम उसे निस्तो नाबूद करने के लिए फिर तैयार मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।